हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का mathematics मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी ऑफ फ्री एजुकेशन kindergarten से लेकर क्लास 12 तक। अगर आप लोग cbse बोर्ड से तो आप लोगों के लिए Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी बात नहीं है, क्योंकि आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको प्रोवाइड की जाती है क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर लेके आ सकते हो। और अगर आप लोग हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो सर आज के सेशन में आप क्या लेके आए हो? आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे class 10th mathematics arithmetic progression, जो कि आपका चैप्टर नंबर 5 है। उसमें अब हम बात करेंगे arithmetic progression और उससे रिलेटेड कुछ टर्म्स के बारे में। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। अब जो हमें चीजों को पढ़ना है तो पढ़ना कुछ ये है कि अगर हम लोग बात करेंगे यहां पर arithmetic progression, तो इससे बिल्कुल लास्ट वाले सेशन में हम लोगों ने बात करी थी सीक्वेंस के बारे में। अब सीक्वेंस और प्रोग्रेशन में क्या अंतर रहता है वो आपको आज की इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। अच्छा एक बात बताओ, जब आप लोगों ने सीक्वेंस के बारे में पढ़ा था, मेरे को कमेंट में अभी के अभी बताओ, आप लोगों ने जब सीक्वेंस के बारे में पढ़ा था तो सीक्वेंस के बारे में आप लोगों ने क्या पढ़ा था कि भैया अच्छा ठीक है, आप लोगों ने क्या क्या एक चीज उसमें देखी थी वो मुझे बताओ। क्या आप लोगों ने ये देखा था कि जो हर बार गैप आ रहा है नंबरों के बीच में वो क्या सेम आ रहा है? हाँ सर, वो हर बार सेम आ रहा है। नहीं, वो हर बार सेम नहीं आ रहा था। अगर आप लोगों को मैं बताऊं कुछ चीजों के बारे में तो सीक्वेंस क्या होता है, हम लोग नंबर्स के बीच में जब एक पैटर्न फॉलो कर देते हैं ना, हम लोग जब नंबर्स के बीच में एक पैटर्न को फॉलो कर देते हैं तो वो कहला जाती है चीज सीक्वेंस। जैसे कि अगर आप लोगों को मैं यहां पर एक पैटर्न लिख के दूं तो आप लोग बोलोगे कि हाँ सर ये आपका क्या है, ये आपका एक सीक्वेंस है। अब मैं आपसे पूछूंगा कि ये एक सीक्वेंस क्यों है, क्योंकि सर देखो, सर 1 के बाद 2 आ रहा है, सर 2 के बाद 3 आ रहा है, सर 3 के बाद 4 आ रहा है, सर 4 के बाद 5 आ रहा है, सर 5 के बाद 6 आ रहा है। अच्छा मतलब कि सर ये तो हमारे पक्की बात है कि सर 6 के बाद 7 आएगा, 7 के बाद 8 आएगा, 8 के बाद 9 आएगा। तो ये पैटर्न फॉलो हो रहा है क्यों? क्योंकि ये आपका नेचुरल नंबर है। कौन से नंबर है ये? नेचुरल नंबर। ठीक है सर, अरे नेचुरल नंबर नहीं भैया, नेचुरल नंबर। ओके सर, तो एक चीज आपको सीक्वेंस के बारे में ये पता चल गई। लेकिन अब आपको अगर मैं जैसे ही एक दूसरा एग्जाम्पल दूंगा तो आप लोग उसके बीच में क्या ढूंढने लगोगे, पैटर्न को ढूंढने लगोगे। चलो अब आ जाओ आप लोग और मेरे को पैटर्न ढूंढ के बताओ।
ठीक है सर। सर दो मिनट रुको और तीन मिनट में मैं आपको पैटर्न ढूंढ के बताता हूं। सर जब मैंने इस पे ध्यान दिया तो सर वन के बाद टू कब आ रहा था? जब वन में हम लोग वन को ही ऐड कर रहे थे। सर टू के बाद थ्री कब आ रहा था? जब इसी में हम लोग वन को ऐड कर रहे थे। सर थ्री के बाद फोर कब आ रहा था? जब हम थ्री में ही वन को ऐड कर रहे थे। सर फोर के बाद फाइव कब आ रहा था? जब हम फोर में ही वन को ऐड कर रहे थे। अब लेकिन सर इसमें कहानी बदल गई। इसमें क्या हो गई सर आपकी कहानी? इसमें कहानी कुछ ये हो गई कि सर जब हम वन, पहले तो सर क्या ये सीक्वेंस है, पहले तो हम लोग ये देख लें कि ये पैटर्न फॉलो कर रहा है क्या। देखो अब आपका अगर मैं वन का स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास वन आ जाएगा, ठीक है। अच्छा अब अगर मैं टू का स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास फोर आ जाएगा। अब अगर मैं थ्री का स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास नाइन आ जाएगा। अगर मैं फोर का स्क्वायर करूंगा तो सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर करूंगा ट्वेंटी फाइव, सिक्स का स्क्वायर करूंगा थर्टी सिक्स। अब अगला नंबर अगर मुझे निकालना है तो सेवन का स्क्वायर और फिर एट का स्क्वायर और फिर नाइन का स्क्वायर मेरे को करना पड़ेगा, ठीक है ना। ठीक है सर। अब मुझे एक बात बताओ, चलो ये बात तो हो गई दूसरी, ये बात तो हो गई दूसरी। अब एक मुझे जरा बात बताओ कि अब अगर हम इसके बीच में गैप को देखें तो क्या वो सम, बराबर है? देखो वन के बाद अगर आपका फोर आ रहा है तो वन में आपने ऐसा क्या ऐड किया होगा? थ्री ऐड किया होगा। फोर में आपने क्या ऐड किया होगा भैया? फाइव को ऐड किया होगा। अच्छा सर नाइन में आपने ऐसा क्या ऐड किया तो सेवन को ऐड किया। अब सिक्सटीन में आपने ऐसा क्या ऐड किया तो सर नाइन को ऐड किया। अब आप देख पा रहे हो कि आपका एक ही नंबर, एक ही फिक्स्ड नंबर यहां पर ऐड नहीं कर रहे हो आप लोग। पहले वन में थ्री को ऐड किया तो फोर, फोर में आपने फाइव को ऐड किया तो नाइन, नाइन में आपने फाइव को, नाइन में आपने सेवन को ऐड किया तो सिक्सटीन, सिक्सटीन में आपने नाइन को ऐड किया तो फिर आया ट्वेंटी फाइव। लेकिन जब आपने नेचुरल नंबर बोले तो नेचुरल नंबर में जब आपने वन को ऐड किया तो आपके पास ये चीजें हुई, है ना। एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लो। देखा क्या? हाँ सर देखा। तो बस यही बात होती है कि यहां पर आपके पास पैटर्न तो आपको मिल गया, ये आपका एक सीक्वेंस कहला जाएगा। ये क्या कहला जाएगा? ये आपका एक सीक्वेंस कहला जाएगा। और ये भी अगर हम लोग बात करें तो ये आपका एक सीक्वेंस कहला जाएगा। लेकिन सर फिर अगर हम लोग बात करें प्रोग्रेशन की तो प्रोग्रेशन क्या होता है? देखो आपके पास यहां पर यह चीज प्रोग्रेशन नहीं कहलाएगी, क्योंकि आप लोग जब प्रीवियस टर्म में एक फिक्स्ड नंबर ऐड करोगे नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए तो ही वो आपका क्या कहलाएगा, तो ही वो आपका कहलाएगा भैया प्रोग्रेशन, अदरवाइज वो प्रोग्रेशन नहीं कहलाएगा। तो उस हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो ये आपका एक प्रोग्रेशन नहीं है।
ये आपका एक प्रोग्रेशन नहीं है क्योंकि आप इसमें एक फिक्स्ड नंबर को ऐड नहीं कर रहे हो। ठीक है, ठीक है सर। तो सर अब मुझे एक बात बताओ, क्या ये वाला प्रोग्रेशन है? हाँ जी, ये आपका एक प्रोग्रेशन है क्योंकि आप इसमें एक फिक्स्ड नंबर को ऐड करते जा रहे हो। ये जो है ये आपका एक सीक्वेंस भी है और ये आपका एक प्रोग्रेशन भी है। लेकिन जैसे ही हम लोग ये वाले एग्जाम्पल की बात करेंगे तो यहां पर हमें एक पैटर्न मिल गया, तो ये एक सीक्वेंस तो हुआ लेकिन ये एक प्रोग्रेशन नहीं हुआ। प्रोग्रेशन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहां पर आपके पास एक फिक्स्ड नंबर ऐड नहीं हो रहा प्रीवियस टर्म में नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए। ठीक है, तो आपको ये चीजें समझ में आ रही होंगी मेरे ख्याल से। अरे सर भयंकर तरीके की समझ में आ रही है, क्या बताऊं मैं, क्या बताऊं सर, मैं बढ़िया तरीके से चीजों को समझ पा रहा हूं। चलो अब एक चीज और, एक एग्जाम्पल और समझाऊं क्या? चलो एक एग्जाम्पल और समझाता हूं, आ जाओ। अब आप लोग ये तो बताने लगे हो कि सीक्वेंस क्या होता है, प्रोग्रेशन क्या होता है ना, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, आप मुझे बताओ जरा क्या वो आपका सीक्वेंस है या फिर आपका प्रोग्रेशन है। चलो चलो चलो, ये लो भैया एक एग्जाम्पल जल्दी से, फ्रेशली फ्रेशली एक एग्जाम्पल। ठीक है सर, अब मुझे ये बताओ क्या ये आपका एक सीक्वेंस है या फिर ये आपका एक प्रोग्रेशन है या फिर ये दोनों है, है ना? क्या ये सीक्वेंस है या फिर प्रोग्रेशन है या फिर ये आपका क्या है, दोनों है। तो आप लोगों ने जैसे ही मुझे बताया कि सर इसमें हम लोगों ने क्या करा, एक पैटर्न ढूंढने की कोशिश तो करी सर, लेकिन अब अगर हम लोग सही बात बताएं तो सर इसके बीच में पैटर्न मिल नहीं रहा। अच्छा अब आप मुझे एक बात बताओ, टू क्या होता है सर? टू एक नंबर होता है। थ्री क्या होता है सर? वो भी एक नंबर होता है। लेकिन अब अगर आप लोग यहां पर ध्यान से देखोगे तो टू के बाद आ रहा है थ्री, थ्री के बाद आ रहा है फाइव, फाइव के बाद आ रहा है सेवन, सेवन के बाद आ रहा है नाइन, सॉरी नाइन नहीं आ रहा, अच्छा नाइन नहीं आ रहा, नाइन नहीं आ रहा, इसका मतलब ये ऑड नंबर नहीं है, अभी तक हम इसको ऑड समझ रहे थे, और टू आ रहा है मतलब ये इवन भी नहीं है, समझ रहे हो? मतलब कि सिर्फ यहां पर आपके पास नाइन नहीं आ रहा, इसका मतलब ये ऑड नंबर नहीं है, और टू आ रहा है इसमें, इसमें टू आ रहा है मतलब फिर तो और ये क्या नहीं है, फिर ये ऑड नहीं है। तो अब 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 अगर हम लोग बात करें तो टू आ रहा है, लेकिन बाकी सब आपके नंबर्स ऑड है, तो उस हिसाब से ये इवन भी नहीं है। तो फिर यहां पर पैटर्न क्या नजर आ रहा है? अरे भैया अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो ये आपके क्या है, प्राइम नंबर है।
क्या है? प्राइम नंबर है। सर प्राइम नंबर क्या होते हैं? A number which has only two factor, one and the number itself. इसके फैक्टर की अगर मैं बात करूं तो टू का फैक्टर कौन कौन है? सर टू खुद और वन, ठीक है। थ्री का सर थ्री खुद और वन, फाइव का फाइव खुद और वन, सेवन का सर सेवन खुद और वन, उसके बाद एट नहीं होगा वो कंपोजिट है, नाइन नहीं होगा वो कंपोजिट है, टेन नहीं होगा वो कंपोजिट है, सीधा आ जाएगी बात इलेवन पे, फिर आ जाएगी थर्टीन पे, और फिर आ जाएगी आपकी फोर्टीन पे नहीं, फिफ्टीन पे नहीं, सिक्सटीन पे नहीं, सेवनटीन पे, ठीक है। तो अब आपको यहां पर एक पैटर्न मिल गया, तो उस हिसाब से ही आपका एक सीक्वेंस कहलाएगा। लेकिन क्या ये प्रोग्रेशन कहलाएगा? तो प्रोग्रेशन के लिए सर अब हमें क्या करना पड़ता है, प्रोग्रेशन में आपको एक फिक्स्ड नंबर ऐड करना होता है नेक्स्ट टर्म लेने के लिए। चलो जैसे कि टू के बाद हमने ऐसा क्या ऐड किया होगा जो हमें क्या मिला है, थ्री मिला है, तो हमने वन को ऐड किया। हमने क्या ऐड किया, हमने वन को ऐड किया। तो ऐसे हमने थ्री के बाद क्या ऐड किया सर, थ्री के बाद तो हमने टू को ऐड किया, और फाइव के बाद हमने क्या ऐड किया, टू को ऐड किया। अच्छा सेवन के बाद हमने क्या ऐड किया ताकि हमको इलेवन मिले, फोर ऐड किया। तो आप देख पा रहे हो यहां पर आप एक फिक्स्ड नंबर को ऐड नहीं कर रहे हो, यहां पर आपके नंबर अलग अलग हो रहे हैं। पहले आप वन को ऐड कर रहे हो, फिर टू को, फिर टू को, फिर फोर को, आप न जाने किसको ऐड करोगे, देखो फिर टू को आप ऐड कर रहे हो। तो यहां पर आपके पास एक फिक्स्ड नंबर नहीं है, यहां पर नंबर चेंज हो रहा है, तो उस हिसाब से आपका एक प्रोग्रेशन ये नहीं हुआ। क्लियर हो गई बात? चलो एक और एग्जांपल, एक और एग्जांपल देखते हैं और बढ़िया तरीके से चीजों को समझते हैं। देखो आपको ये चीज तो नजर आएगी कि सारे प्रोग्रेशन आपके सीक्वेंस होते हैं, लेकिन सारे सीक्वेंसेस आपके प्रोग्रेशन नहीं होते। ये बात आ गई समझ में? क्या मैंने बोला कि सारे प्रोग्रेशन आपके सीक्वेंस होते हैं, लेकिन सारे सीक्वेंसेस आपके प्रोग्रेशन बिल्कुल भी नहीं होते हैं। करें आगे की बात करें, चलो आगे की बात करते हैं। जैसे कि अब अगर मैं बात कर रहा हूं कुछ ऐसे नंबर की, सर अब मुझे ये बताओ क्या ये मेरा एक सीक्वेंस है? अब सर सीक्वेंस है या नहीं वो तो ठीक है, लेकिन क्या ये मेरा एक प्रोग्रेशन है? आ जाओ, प्रोग्रेशन और सीक्वेंस दोनों की बात हम लोग कर ले, कर लेते हैं सर। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, थोड़ा जल्दी। देखो सर वन के बाद एकदम थ्री आ रहा है, थ्री के बाद फाइव आ रहा है, फाइव के बाद सेवन, सेवन के बाद नाइन, नाइन के बाद इलेवन। सर ऐसे तो हमें ये चीज समझ में आ गई कि सर वन में हमने क्या ऐड किया होगा ताकि हमें थ्री मिले, सर टू को ऐड किया। सर थ्री में हमने ऐसा क्या ऐड किया कि फाइव मिले, सर टू को ऐड किया। सर फाइव में ऐसा क्या ऐड किया जो हमें सेवन मिले, सर टू को ऐड किया।
सर सेवन में टू को ऐड किया, सर टू को ऐड किया, सर अगला नंबर भी टू को ऐड करने पर मिलेगा। मतलब कि सर ये तो बात पक्की है कि हमें यहां पर एक पैटर्न मिल गया, हमें यहां पर क्या मिल गया, एक पैटर्न मिल गया सर। पैटर्न क्या मिला? पैटर्न ये मिला सर कि आप टू को ऐड करते जाओगे तो आपको अगला टर्म मिलता जाएगा। प्रीवियस टर्म में आप टू को ऐड करोगे तो आपको अगला टर्म मिलेगा, मतलब कि यहां पर थर्टीन मिलेगा। थर्टीन में आप टू को ऐड करोगे तो आपको फिफ्टीन मिल जाएगा। अरे फिफ्टीन में आप टू को ऐड करोगे तो आपको सेवनटीन मिल जाएगा। और ऐसे करते करते आपको क्या मिल जाएंगे, नंबर्स मिल जाएंगे। सर ये सारी चीजें तो चलो ठीक है समझ गए, लेकिन एक बात और समझ में नहीं आई, मतलब कि सर क्या ये सीक्वेंस कहलाएगा? अरे ये सीक्वेंस बिल्कुल कहलाएगा। सीक्वेंस का रीजन समझो, आपको यहां पर एक पैटर्न दिख रहा है, हाँ सर दिख रहा है कि टू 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 ऐड हो रहा है। अब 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 अगर देखा जाए तो ये सारे आपके क्या हैं? अरे भैया ऑड नंबर्स हैं। ये क्या है आपके सारे ऑड नंबर्स हैं। तो आपको एक पैटर्न मिल गया यहां पर कि अगला नंबर कैसे मिलेगा, टू को ऐड करने पर मिलेगा। लेकिन क्या ये आपका एक प्रोग्रेशन है? तो ये पक्का आपका एक प्रोग्रेशन है। क्यों? क्योंकि आप हमेशा प्रीवियस टर्म में एक फिक्स्ड नंबर ही ऐड कर रहे हो जो कि है टू। टू को ऐड कर रहे हो, टू को ऐड कर रहे हो, टू को ऐड कर रहे हो, टू आपका एक फिक्स्ड नंबर बन गया यहां पर। तो आपका ये पक्का प्रोग्रेशन कहलाएगा। मतलब कि हम लोग क्या समझे, हम लोग ये समझे कि अगर हम लोग प्रीवियस टर्म में ए नेक्स्ट टर्म बनानी है, अगर हमें प्रीवियस टर्म से नेक्स्ट टर्म बनानी है तो हमें एक फिक्स्ड नंबर को जोड़ना पड़ेगा। अगर हमें प्रीवियस टर्म से नेक्स्ट टर्म बनानी है तो हमें प्रीवियस टर्म में एक फिक्स्ड नंबर जोड़ना पड़ेगा। वही फिक्स्ड नंबर को जब नेक्स्ट टर्म से उसकी नेक्स्ट टर्म बनाने में के लिए ऐड करोगे तो आपको फिर से एक फिक्स्ड नंबर जोड़ना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट टर्म से नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए फिर आपको क्या करना पड़ेगा, एक फिक्स्ड नंबर ऐड करना पड़ेगा। तो जब आप फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो वो आपका एक प्रोग्रेशन कहलाता है। जैसे कि अब अगर हम लोग इसमें देखें तो यहां पर पहले हम वन ऐड कर रहे थे तो यहां पर एक फिक्स्ड नंबर नहीं है, हाँ, लेकिन यहां पर ये सीक्वेंस जरूर है। वो सीक्वेंस इसलिए क्योंकि यहां पर एक पैटर्न नजर आया और पैटर्न ये नजर आया कि भैया ये सारे नंबर तो मेरे प्राइम नंबर है। अब अगर मेरे को 13 के बाद एक अगला नंबर लिखना है तो मेरे दिमाग में ये चीज फिल्म चल रही है कि भैया मेरे को एक ऐसा नंबर 13 के बाद देखना है जिसका सिर्फ और सिर्फ वन हो और वो नंबर खुद ही फैक्टर हो, क्योंकि ये बात ही किस पर कूद गई, ये बात कूद गई आपकी प्राइम नंबर पे। तो 13 के बाद ऐसा कौन सा नंबर है सर? 13 के बाद है आपका सीधा सीधा 17। समझ गए बात को सर? बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से हम चीजों को समझ गए और सर हमें डिफरेंस भी पता चल गया एक प्रोग्रेशन और आपका एक सीक्वेंस के बीच में। और भी आप लोगों को एग्जांपल बताऊंगा, चलो हम लोग पहले तो शुरू कर लेते हैं चीजों को।
चलो arithmetic progression और उसकी कुछ related terms. In this section we shall discuss a particular type of sequence. अब यहां पर हम लोग एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ सीक्वेंस के बारे में पढ़ेंगे जो कि आपको मालूम है, in which each term except the first progression, है ना, एक्सेप्ट द फर्स्ट। यहां पर आपके पास क्या हो रहा है, हर टर्म एक्सेप्ट द फर्स्ट बोल दिया उसने। Progression in a definite manner. Consider for instance the following sequences. अब आपको मैं ये वाला बताता हूं और आप मुझे बताओ कि ये आपका एक सीक्वेंस है या फिर आपका एक क्या है, प्रोग्रेशन है। चलो वन के बाद क्या आ रहा है, आप लोग पैटर्न ढूंढने की कोशिश करो। फोर आ रहा है, फोर के बाद क्या आ रहा है, सेवन आ रहा है। अच्छा सेवन के बाद क्या आ रहा है, टेन आ रहा है। टेन के बाद क्या आ रहा है, थर्टीन आ रहा है। तो आप लोग मुझे जरा ये बताओ कि ये आपका एक प्रोग्रेशन है, और अगर आपका ये प्रोग्रेशन है तो वो सीक्वेंस तो होगा ही होगा, लेकिन हम लोग पहले ढूंढेंगे क्या ये सीक्वेंस है। सर वन के बाद फोर आ रहा है, सर वन के बाद फोर कब आया होगा? सर जब हमने क्या किया, प्लस को थ्री को ऐड किया। सर फोर के बाद सेवन कब बना होगा? जब हमने फोर में थ्री को ऐड किया। सेवन के बाद टेन कब बना? जब हमने थ्री को ऐड किया। टेन के बाद थर्टीन कब बना? जब हमने थ्री को ऐड किया। सर थर्टीन के बाद अगला नंबर बनाऊं क्या? अगर आप बोलो तो मैंने बोला बनाओ। सर थर्टीन में हम लोग थ्री को ऐड कर देंगे ना, तो सर अगला नंबर हमारे पास बनेगा जिसका नाम है सिक्सटीन। सर सिक्सटीन में अगर हम लोग अगला नंबर थ्री को ऐड कर देंगे ना, तो अगला नंबर बन जाएगा सर हमारे पास कितना, अगला नंबर सर बन जाएगा हमारे पास कितना, अगला नंबर बन जाएगा हमारे पास नाइनटीन। तो बस आपको यहां पर क्या समझ में आ गया, आपको यहां पर एक पैटर्न नजर आ गया मेरे दोस्त। यहां पर अगर आपको एक पैटर्न समझ में आ गया, क्योंकि यहां पर आप क्या कर रहे हो, एक पैटर्न को बस जस्टिफाई कर रहे हो। अब अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर आप लोग एक फिक्स्ड नंबर ही क्या कर रहे हो, ऐड कर रहे हो। अब अगर आप लोग प्रीवियस टर्म में एक नंबर को ऐड करके नेक्स्ट टर्म बना रहे हो, प्रीवियस टर्म में अगर एक नंबर को जोड़ के आप क्या बना रहे हो, नेक्स्ट टर्म बना रहे हो। प्रीवियस टर्म में अगर आप एक फिक्स्ड नंबर को ऐड करके नेक्स्ट टर्म बना रहे हो, मतलब कि आपका ये सारा क्या हो गया। अब मुझे जरा बताओ, क्या ये मेरा एक सीक्वेंस है? सर बिल्कुल है, क्योंकि यहां पर हमने एक पैटर्न को देख लिया है। क्या ये आपका एक प्रोग्रेशन है? हाँ सर, ये आपका एक प्रोग्रेशन भी है, क्योंकि यहां पर आप नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए प्रीवियस टर्म में एक फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो। देखो, नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए प्रीवियस टर्म में एक फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो, नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए प्रीवियस टर्म में एक फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो, नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए प्रीवियस टर्म में आप एक फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो, नेक्स्ट टर्म बनाने के लिए प्रीवियस टर्म में आप एक फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो। तो ऐसे करके ये आपके क्या हो गए, ये आपके पक्का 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 सीक्वेंस तो हो गए, लेकिन ये आपके क्या हो गए, प्रोग्रेशन भी हो गए। एक चीज केटीसी डाल के लिख देना कि all sequences are not need to be progression but all progression are your sequence. मतलब कि सारे प्रोग्रेशन आपके सीक्वेंस तो होंगे, लेकिन सारे सीक्वेंसेस जरूरी नहीं है कि वो आपके प्रोग्रेशन होंगे। वो चीज मैंने आपको बता दी, ठीक है सर। अब ये चीज तो आपकी क्या है सर, ये चीज तो आपकी सीक्वेंस भी है और साथ साथ में ये आपकी क्या है, प्रोग्रेशन भी है। अच्छा, प्रोग्रेशन आपको यहां पर एक वर्ड मैं दिख, देख लेता हूं। यहां पर अगर मैं इतने को मार्क करूं तो आपको नजर आ रहा होगा भैया कि प्रोग्रेस होगी। वहां पर क्या होगी, प्रोग्रेस होगी। अच्छा, वन की प्रोग्रेस क्या हुई कि वन बन गया फोर, प्रोग्रेस तो ही ना सर। कब बना, जब हमने थ्री को ऐड किया। अच्छा, फोर में हमने प्रोग्रेस क्या करी सर, थ्री को ऐड किया तो सेवन बन गया। तो प्रोग्रेस तो हो रही है, तो प्रोग्रेशन है भैया, यहां पर ध्यान से देख लेना। अब आ जाओ इस वाले की हम लोग बात कर लेते हैं। चलो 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 इस वाले की बात करो जरा सा, आ जाओ सर। ट्वेल्व के बाद क्या हो रहा है सर, सेवन हो रहा है। ओ हो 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 हो, डिक्रीमेंट हो रहा है यहां पर तो, यहां पर तो डिक्रीमेंट हो रहा है। टू, टू के बाद हो रहा है वो सीधा माइनस का थ्री और फिर हो रहा है सीधा माइनस का एट। आ जाओ सो ट्वेल्व में आपने ऐसा क्या जादू किया जो वो एकदम सेवन हो गया? तो मैंने बोला भैया ट्वेल्व में मैंने क्या कर दिया, माइनस का फाइव कर दिया, क्योंकि ट्वेल्व में से जब फाइव को माइनस करूंगा तो सेवन आ जाएगा। अच्छा, अब आप सेवन में ऐसा क्या माइनस कर रहे हो जो आपका सीधा टू बन रहा है? भैया माइनस फाइव को ऐड कर रहा हूं। अब यहां पर आप टू में ऐसा क्या ऐड कर रहे हो जो आपके पास सीधा माइनस थ्री बन रहा है? भैया माइनस के फाइव को ऐड कर रहा हूं। सर आप जो ये बोल रहे हो ना माइनस के फाइव को ऐड कर रहा हूं, ये चीज समझ में नहीं आई। देखो एक बात समझना, प्रोग्रेशन तो तब होगी जब किसी चीज का एडिशन होगा, ये बात ध्यान रखना। प्रोग्रेशन तो तभी होगी जब किसी चीज का एडिशन होगा। अब आप ट्वेल्व में भी ऐड कर रहे हो, अरे सर ट्वेल्व में तो सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, नहीं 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 नहीं, ट्वेल्व में आप ऐड कर रहे हो, ध्यान रखना, ट्वेल्व में आप ऐड कर रहे हो सर किसको? अच्छा माइनस के फाइव को। सर तो ये बात तो बिल्कुल सेम ही है सर, प्लस माइनस माइनस, और सर बारह में से पांच गई तो हमारी सात आ गई, लेकिन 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 यहां पर प्रोग्रेशन हो रही है, इसलिए आपको ऐड ही बोलना पड़ेगा कि आप बारह में ऐसा क्या जोड़ रहे हो? सर माइनस के फाइव को जोड़ रहा हूं, बारह में माइनस के फाइव को जोड़ रहा हूं तो सेवन बन रहा है सर मेरा, और सर सेवन में मैं माइनस के फाइव को और जोड़ रहा हूं तो मेरे पास टू बन रहा है। सर टू में माइनस के फाइव को और जोड़ रहा हूं तो मेरे पास माइनस का थ्री बन रहा है। सर माइनस के थ्री में मैं माइनस के फाइव को जोड़ रहा हूं तो मेरे पास माइनस का एट बन रहा है। किशोर सर अब अगर आप बोलो तो मैं अगला पैटर्न आपको बना के दिखा सकता हूं, अगला नंबर इस पैटर्न के हिसाब से मैं आपको बना के दिखा सकता हूं। सर माइनस के एट में मैं माइनस के फाइव को जोड़ रहा हूं तो मेरे पास माइनस का थर्टीन बन जाएगा। सर यहां पर मैं पैटर्न को समझ गया, यहां पर मैं पैटर्न को समझ गया और सर मैं ये बोल दूंगा आपको कि सर ये मेरा एक सीक्वेंस है क्या, बताओ क्या ये मेरे पास एक सीक्वेंस है? अब अगर है तो वो तो ठीक है, लेकिन क्या ये मेरे पास एक प्रोग्रेशन है? भैया मैं तो बहुत कंफ्यूजिया गया हूं, अब इसमें तो आप ही बताओ मेरे को क्या ये सही है या गलत है। किशोर सर समझो, यहां पर आपका एक सीक्वेंस तो है। मैंने बोला क्यों? क्योंकि सर आप यहां पर पैटर्न तो पता लगा लिए ना, आप यहां पर पैटर्न तो पता लगा लिए कि आप माइनस के फाइव को हर बार ऐड कर रहे हो प्रीवियस टर्म में ताकि आपको नेक्स्ट टर्म मिल जाए, तो यहां पर आपका ये सीक्वेंस तो पक्का कहलाएगा। अच्छा क्या ये मेरा एक सीक्वेंस तो कहला गया, लेकिन क्या ये मेरा एक प्रोग्रेशन कहलाएगा? सर आपका ये एक प्रोग्रेशन भी कहलाएगा, क्योंकि आप सर एक फिक्स्ड नंबर को हमेशा क्या कर रहे हो, ऐड कर रहे हो प्रीवियस टर्म में नेक्स्ट टर्म पाने के लिए। अरे समझे कि नहीं समझे? अरे सर ऐसा समझे कि सर कैसा समझे पता नहीं चला, लेकिन हाँ सर सीक्वेंस और प्रोग्रेशन दोनों को समझ गए, समझ गए पक्का। जल्दी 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 एक बार प्यारा वाला स्क्रीनशॉट इसका इसका ले लो, फिर हम इसके बारे में बात करते हैं। जल्दी ले लो भैया, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। हो गया क्या? हाँ सर हो गया। चलो थर्ड वाला देख लें, यहीं देख लें क्या? यहीं देख लेते हैं। अच्छा इसको मैं रब कर रहा हूं यार, है ना, स्क्रीनशॉट ले लेना टाइम टू टाइम, एक एक पेज का मैं आपको स्क्रीनशॉट दे दूंगा, पेज बोल रहा हूं मैं, मतलब एक एक स्लाइड का मैं आपको स्क्रीनशॉट यहां पर दे दूंगा, तो आपको किसी भी चीज की दिक्कत नहीं आने दूंगा। माइनस का नाइन के बाद आ रहा है आपका माइनस का सेवन, माइनस के सेवन के बाद आ रहा है माइनस का फाइव, माइनस के फाइव के बाद आ रहा है माइनस का थ्री, माइनस का टू, वन आ रहा है और फिर थ्री आ रहा है। अब यहां पर आप क्या ढूंढ पा रहे हो पहले तो मेरे को वो बताओ। यहां पर आप लोग क्या ढूंढ पा रहे हो पहले तो मेरे को ये बताओ जरा सा। ठीक है सर, सर हम लोग माइनस के नाइन में क्या कर रहे हैं सर, टू को ऐड कर रहे हैं तो हमारे पास सेवन आ रहा है। सेवन में सर हम टू को ऐड कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है। फाइव में सर हम टू को ऐड कर रहे हैं तो हमारे पास माइनस का थ्री आ रहा है। लेकिन क्या आपको यहां पर एक पैटर्न नजर आ रहा है? क्या यहां पर आपको एक पैटर्न नजर आ रहा है? जरा देखो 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 देखो, क्या यहां पर आपको एक पैटर्न नजर आ रहा है? बोले हाँ सर, यहां पर हमें एक पैटर्न नजर तो आ रहा है। अब पैटर्न नजर क्या आ रहा है वो बताओ कि सर हम लोग यहां पर टू को ऐड कर रहे हैं, हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं, टू को ऐड कर रहे हैं, तो टू को ऐड करने पर हमारे पास चीजें बन रही हैं। टू को ऐड करने पर हमारे पास क्या बन रही है, चीजें बन रही है। देखो कैसे, माइनस के नाइन से माइनस के नाइन में आपने टू को जब ऐड किया तो आपके पास माइनस का सेवन बना। माइनस के सेवन में जब आपके पास माइनस का फाइव हुआ तो आपने फिर से टू को ऐड किया। जब आपने माइनस के फाइव में टू को ऐड किया तो आपके पास माइनस का थ्री बना। अब यहां पर आपके पास क्या होगा भैया, प्लस टू करोगे तो यहां पर माइनस का वन होगा। देखो बात को समझो, यहां पर एक प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है, यहां पर आपके पास एक प्रिंटिंग मिस्टेक जरूर हो सकती है, क्योंकि यहां पर आपके पास माइनस का टू नहीं आएगा, यहां पर आपके पास ध्यान रखना माइनस का टू नहीं आएगा। जब आप माइनस थ्री में टू को ऐड करोगे तो आपके पास सीधा सीधा माइनस का वन आएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कितना आएगा सर? सीधा सीधा माइनस का वन आएगा। अब माइनस के वन में आप जब टू को ऐड करोगे तो सीधा सीधा आपके पास कितना आएगा, माइनस का थ्री आएगा। यहां के बाद ये पूरा गलत हो रहा है, यहां के बाद ये थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक के कारण हमारा पैटर्न गलत हो रहा है। अब माइनस वन में आप क्या ऐड करो सर, माइनस का टू, मतलब सर टू को ऐड करो, तो माइनस वन में जब आप टू को ऐड करोगे तो आपके पास कितना होगा, देखो जब आपने माइनस के थ्री में टू को ऐड किया तो आपके पास माइनस का वन हुआ, जब आपने माइनस के वन में टू को ऐड किया होगा तो आपके पास कितना आया होगा, वन आया होगा। कितना आया होगा, वन आया होगा, है ना। माइनस के वन में टू को ऐड किया तो आपके पास वन आया, वन में आपने टू को ऐड किया तो आपके पास कितना आया, थ्री आया। मतलब इसके बाद बिल्कुल सही है, यहां पर जो गलती थी वो मैंने सुधार दी। आपके पास माइनस का वन आएगा और माइनस के वन के बाद और माइनस के वन के बाद आपके पास क्या आएगा, वन आएगा, वन के बाद क्या आएगा, थ्री आएगा, और ऐसे ये चीजें चलती जाएंगी। ठीक है, तो सर टू के बाद क्या आया सर, माइनस के वन में हमने टू को ऐड किया और सर वन में हमने टू को ऐड किया। तो अब आप मुझे बताओ क्या ये आपके पास एक सीक्वेंस है, क्या ये आपके पास एक सीक्वेंस है? बोले सर हाँ है या नहीं है। तो क्या आपके पास ये एक प्रोग्रेशन है? बोले सर हाँ है या नहीं है, वो बात की बात है। अब आप पहले तो हमें ये बताओ, पहले तो आप हमें जरा जल्दी से ये बताओ, क्या सर आपके पास ये एक सीक्वेंस है? क्योंकि आपको एक पैटर्न नजर आ गया। अब थ्री के बाद अगर आपको अगला नंबर बनाना है तो आप क्या बोलोगे कि सर फाइव है। क्यों? क्योंकि आपने थ्री में क्या ऐड किया, टू को ऐड किया, तो आपके पास अगला नंबर बन गया। तो आप जब एक पैटर्न को समझ जाओ तो वो आपका एक सीक्वेंस तो कहलाएगा। और अगर आप लोग प्रीवियस टर्म में एक फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो नेक्स्ट टर्म में, और वही फिक्स्ड नंबर हमेशा पूरे इस सीक्वेंस में चल रहा है, तो वो आपका क्या कहला जाएगा, वो आपका एक प्रोग्रेशन कहला जाएगा। आपने एक चीज तो दिमाग में ये बैठाई होगी कि जब जब आपका प्रोग्रेशन हो रहा है तब तब आपका सीक्वेंस भी हो रहा है। ठीक है ना, एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लो।
ये बात ध्यान रखना कि आपके सारे प्रोग्रेशन सीक्वेंस होते हैं, लेकिन आपके सारे सीक्वेंस प्रोग्रेशन नहीं होते हैं। मैं आपको एक फिगर के थ्रू समझा दूंगा भैया ये चीज। अभी हो गया क्या? हो गया, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब बात को ध्यान से समझो कि जो यहां पर समझाना चाह रहा हूं मैं कि in each of these sequences every term except the first is obtained by adding a fixed number, है ना। वो पॉजिटिव भी हो सकता है या फिर नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन अगर वो नेगेटिव हुआ तो भी आप उसको ऐड करोगे, और अगर वो आपका पॉजिटिव हुआ तो भी आप उसको ऐड करोगे। फिक्स्ड नंबर का क्या मतलब है? अरे भैया यहां पर आपने टू को ऐड किया ना, अरे भैया यहां पर आपने फिर से टू को ही ऐड किया ना, अरे भैया यहां पर आपने फिर से टू को ही ऐड किया ना, फिर से टू को ही ऐड किया ना, फिर से टू को ही ऐड किया ना, तो टू है आपका क्या हो गया? टू आपका एक फिक्स्ड नंबर हो गया कि भैया ये हमारा परमानेंट एम्प्लॉय है, इसको हम निकाल नहीं सकते, क्योंकि अगर इसको हमने निकाल दिया ना तो हमारा ये सीक्वेंस नहीं चल पाएगा, हमारी ये जो कंपनी है ये नहीं चल पाएगी इस एम्प्लॉय के बिना। तो यही आपका क्या हो गया, यही आपका फिक्स्ड एम्प्लॉय हो गया, मतलब कि यही आपका एक फिक्स्ड नंबर हो गया जो आप प्रीवियस टर्म में ऐड करोगे नेक्स्ट टर्म पाने के लिए। बहुत बढ़िया किशोर सर, बढ़िया तरीके से चीज समझ में आ गई। और वो परमानेंट एम्प्लॉय है ना, जो आपका एम्प्लॉय होता है वो कभी कभार तो यार देखो निगेटिव भी फील करता है, निगेटिव भी फील करता है और कभी कभार पॉजिटिव भी फील करता है यार, तो वो तो एक इंसान ही हुआ, ठीक है। तो यहां पर वो जो एम्प्लॉय है वो निगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, लेकिन भैया वो रहेगा तो फिक्स्ड एम्प्लॉय ही, वो रहेगा तो आपका परमानेंट एम्प्लॉय ही, ठीक है sir. To the preceding term, अब नेक्स्ट टर्म मिलने के लिए आपको प्रीसीडिंग टर्म में क्या ऐड करना पड़ता है, एक फिक्स्ड नंबर को ऐड करना पड़ता है। एक प्यारा सा स्क्रीनशॉट लो तो हम लोग आगे की बातें करें। हो गया क्या? हाँ सर हो गया। आगे बढ़ सकते हैं, बढ़ सकते हैं। तो आप लोग एक बात को ध्यान से यहीं चलो यहीं बता देता हूं कि आप लोगों को सारे के सारे सीक्वेंसेस आपके प्रोग्रेशन होते हैं, है ना। कुछ गलत बोला है भैया मैंने, ध्यान रखना, गलत बोला है मैंने, गलत देखना समझना। सारे के सारे सीक्वेंसेस आपके प्रोग्रेशन होते हैं या नहीं होते वो देखना, और सारे के सारे आपके क्या प्रोग्रेशन सीक्वेंस होते हैं कि नहीं होते वो देखना।
देखो सारे के सारे sequence not need to be progression, but सारे के सारे प्रोग्रेशन आपके क्या होते हैं, सीक्वेंसेस होते हैं, नॉट नीड टू बी, है ना। समझना, यहां पर आपके sequences not need to be progression, but सारे प्रोग्रेशन नीड टू बी आपका क्या सीक्वेंस। ये बात बहुत ज्यादा ध्यान से रखना। ये है भैया आपका केटीसी, ये क्या है आपका केटीसी, बोले तो किशोर तेजवानी सर जी का कंसेप्ट। तो ये बात अपने दिमाग में बिठा लेना कि सारे प्रोग्रेशन आपके सीक्वेंस होते हैं, लेकिन सारे सीक्वेंस आपके प्रोग्रेशन नहीं होते हैं। क्लियर हो गई बात? हाँ सर क्लियर हो गई। तो बस अब आगे की ओर चलते हैं और आगे की ओर हम लोग हमारा आगे का कंसेप्ट देखते हैं। अरे वाह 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 वाह, इन्होंने तो यही बोल दिया, इन्होंने तो यहीं के यहीं बोल दिया क्या कि sir all these sequences are called arithmetic sequences और arithmetic progression. ध्यान रखना, क्योंकि यहां पर अरिथमेटिक क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि यहां पर आप एक फिक्स्ड नंबर को ऐड कर रहे हो इन सारे सीक्वेंसेस में नेक्स्ट टर्म को पाने के लिए। बस हो गई बात खत्म, बात खत्म। अब हम लोग समझेंगे standard form of an AP को। उससे भी पहले अगर मैं आपको कुछ यहां पर बताऊं तो मैं यहां पर आपके पास वही सेम टू सेम क्या लेना चाहता हूं, वही सेम टू सेम मैं पैटर्न लेना चाहता हूं जो हम लोगों ने यहां पर लिया था। चलो कुछ कुछ चीजों को यहां से हटा दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है सर। तो कुछ कुछ चीजों को मैं यहां पर हटा रहा हूं। आपको यह चीज तो मालूम ही है कि आपका अगर ये एक प्रोग्रेशन है तो आप यहां पर इसको क्या बोलते हो, इसको आप क्या बोलते हो? देखो इसको आप बोलते हो फर्स्ट टर्म, और फर्स्ट टर्म को आप कैसे लिखते हो सर? सिंपल सी बात है, अगर हम लोगों को फर्स्ट टर्म को लिखना है तो फर्स्ट टर्म को सर हम लिखते हैं ए वन से। फर्स्ट टर्म को हम लिखते हैं ए वन से, या फिर किससे लिखते हैं? सोचो भैया, मैं नहीं बता रहा, मैं नहीं बता रहा, सोचो क्या करूं, बता दूं क्या? चलो बता देता हूं, आ जाओ भैया। अरे भैया इसको आप ए वन बोलते हो, साथ साथ में ए भी बोलते हो, और अगर आपके पास सेकंड टर्म होती है तो आप क्या करते हो सर, सेकंड टर्म में हम सीधा सीधा क्या लगा देते हैं, ए टू लगा देते हैं। अच्छा थर्ड टर्म अगर हो तो, थर्ड टर्म अगर हो तो सर सीधा सीधा ए थ्री लगा देते हैं। अरे फोर्थ टर्म हो तो तो हम सर सीधा सीधा ए फोर लगा देते हैं। अरे फिफ्थ टर्म हो तो सर सीधा सीधा ए फाइव लगा देते हैं। क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई। अब यहां पर अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो आप इसको क्या लिखते हो ए वन, इसको क्या लिखते हो ए टू, इसको क्या लिखते हो ए थ्री, इसको क्या लिखते हो ए फोर, इसको क्या लिखते हो ए फाइव, इसको क्या लिखते हो ए सिक्स, इसको क्या लिखोगे ए सेवन, इसको क्या लिखोगे ए एट, इसको क्या लिखोगे ए नाइन। अच्छा सर यहां पर जो आपका नीचे नंबर होता है, जैसे कि ये सर ये होता है, तो ये आपको बताता है position of number, position of number in a sequence. क्या बताता है? ये जो नंबर्स है ना, ये जो नंबर है ना, ये जो जैसे ये नंबर है ना टू, ये आपको बताता है पोजीशन। ये जो थ्री है ना, ये आपको बताता है पोजीशन। ये जो फोर है ना, ये आपको बताएगा पोजीशन। फाइव है ना, ये बताएगा पोजीशन। पोजीशन किसकी बताएगा? Of a number, position of a number in a sequence. मतलब कि अगर हम लोग बात करें चलो सेवन की, तो सेवन इस सीक्वेंस के हिसाब से, सेवन इस सीक्वेंस के हिसाब से कौन सी पोजीशन पर बैठा है? सेवन इस सीक्वेंस के हिसाब से कौन सी पोजीशन पर बैठा है? सर फोर्थ पोजीशन पे बैठा है, क्योंकि यहां पर ए फोर लिखा हुआ है। अच्छा थर्टीन यहां पर कौन सी पोजीशन के हिसाब से बैठा हुआ है? यहां पर जो थर्टीन है इस सीक्वेंस के हिसाब से कौन सी पोजीशन पर बैठा है? सर थर्टीन सेवेंथ पोजीशन पर बैठा है इस सीक्वेंस के हिसाब से। अरे बहुत शानदार, बहुत बढ़िया किशोर सर, बहुत बढ़िया तरीके से चीजों को समझा रहे हो और बढ़िया तरीके से चीजें समझ में भी आ रही हैं। लेकिन सर हमारा मुद्दा तो यह है कि यहां पर जो चीज लिखी है ये क्या है? यहां पर जो आपने एक चीज को लिखा है तो ये क्या है? तो अब आपको ये चीजें भी मैं समझाता हूं, ये चीजें भी मैं आपको क्या करता हूं, ये चीजें भी समझाता हूं। इसको हम लोग एक काम करते हैं, इसको हम लोग पीछे लेके चलते हैं। चलोगे पीछे? चलो भैया पीछे आ जाओ। ओहो पीछे तो केटीसी है, यहां समझ लेते हैं। क्लियर है? समझे क्या? चलो सर, अब अगर आगे हम लोग चीजों को डिस्कस करें तो हम लोग position of a number in a sequence तो बढ़िया तरीके से समझ गए, लेकिन सर अब आप ये मान के चलो कि आप इसको क्या बोलते हो सर? आप इसको बोलते हो पहला टर्म, क्योंकि पहला पहला टर्म है, ठीक है सर, लेकिन सर बात अभी भी एक चीज ये लग रही है कि ये आपका चलो माना पहला टर्म, सर पहले टर्म में आपने कुछ ना कुछ ऐड किया तो आपको दूसरा टर्म मिला, लेकिन सर आपने पहले टर्म में ऐसा क्या ऐड किया, तो थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए हम इसको डी बोल दें क्या, चलो थोड़ी देर के लिए हम इसको डी बोल देते हैं। तो आपने पहले में क्या ऐड किया, डी को ऐड किया, तो आपके पास बन गया अगला टर्म। अच्छा, अब पहले में आपने दो बार क्या ऐड किया, आपने दो बार इसी को ऐड किया तो आपको मिल गया तीसरा टर्म। समझना बहुत ज्यादा प्यार से, आपने ए में डी को ऐड किया तो आपके पास दूसरा टर्म बन गया। अब आपने पहले में, पहले में मतलब आपने वन में ऐसा क्या ऐड किया जो आपको फाइव मिला, समझना, फिर से समझना, आपने वन में ऐसा क्या ऐड किया जो आपको अगला मिला। सर वन में हमने टू को ऐड किया ताकि हमें थ्री मिला। अब वन में आपने क्या ऐड किया जो आपको फाइव मिला, सर हमने वन में दो बार डी को ऐड किया होगा, हमने वन में दो बार ऐड किया होगा डी को। सर दो बार ऐड करने का क्या मतलब है कि सर हमने वन में टू प्लस टू किया और फिर प्लस टू किया, सर हमने वन में प्लस टू किया और फिर प्लस टू किया, मतलब कि सर हमने ए में दो बार डी को ऐड किया तो हम इसको क्या ए प्लस टू डी कह सकते हैं? अरे आपने बोला तो क्यों नहीं कह सकते, हम तो कुछ भी कह देंगे। तो ये आपके पास क्या हो गया, ए प्लस टू डी हो गया। चलो अब फिर से इसी में आपने ऐसा क्या ऐड किया जो आपको ये सेवन मिला। सर हमने ए में तीन बार डी को ऐड किया होगा, हमने ए में तीन बार डी को ऐड किया होगा, और ऐसे ही ये चीजें क्या हो गई, चलती चली गई। मतलब कि सर अगर आपको फर्स्ट टर्म बताना है तो आपने ए को ऐड, ए को ही लिखा सिर्फ, और सर अगर आपने सेकंड टर्म बनाया तो आपने ए में कुछ एक ऐसे नंबर को जोड़ा है जहां पर आपके पास क्या आया, अगला टर्म आया। सर और आपको अगर थर्ड टर्म पता लगाना है तो थर्ड टर्म में आपने फर्स्ट टर्म में दो बार क्या किया, ऐड किया डी को। अच्छा सर अगर आप फोर्थ टर्म की बात करोगे तो आपने ए में ही मतलब फर्स्ट टर्म में ही तीन बार ऐड किया डी को, तो आपको यहां पर समझ में आई कुछ चीज है? हाँ सर आई। ये जो डी है ये क्या है सर, ये जो डी है ये है आपके पास आप ही का प्यारा प्यारा, आप ही का दुलारा कॉमन डिफरेंस। इसका नाम है कच्चा नींबू, लेकिन इसको कहते हैं हम प्यार से कॉमन डिफरेंस। अच्छा सर कच्चा नींबू क्यों है? क्योंकि ये भैया हर टीम के उससे खेलता है, ये मेंबर हर टीम के उससे खेलता है, वन के साथ भी खेल रहा है, थ्री के साथ भी खेल रहा है और बुला रहा है भैया टू, थ्री के साथ भी खेल रहा है, फाइव के साथ भी खेल रहा है, आ रहा है टू। तो आपके पास ये है कच्चा नींबू, कॉमन डिफरेंस का आज से नाम कच्चा नींबू, मतलब कच्चा नींबू। क्योंकि सर यहां पर आप, आप क्या कर रहे हो, हर एक में क्या कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, तो आपको ये पैटर्न नजर आने लगा कि नहीं नजर आने लगा? आने लगा। चलो एक नया पैटर्न और लेते हैं। अब हम लोग एक एक चीजों को और लेते हैं, आ जाओ।
अब आपके हिसाब से आप मुझे नंबर्स बताओ। चलो सर एक काम करते हैं, हम लोग लेते हैं सर एक प्रोग्रेशन को, क्योंकि सर हमारे सारे सीक्वेंसेस जरूरी नहीं है प्रोग्रेशन होंगे, लेकिन हमारे सारे प्रोग्रेशन सर जरूरी है कि वो सीक्वेंस ही होंगे। अब आ जाओ, अब आपको मैं बताता हूं कुछ नंबर्स के बारे में। जैसे कि मान के चलो 10 आ रहा है, उसके बाद अगला 12 आ रहा है, उसके बाद अगला मेरे पास 14 आ रहा है, उसके बाद अगला सर 16 आ रहा है। किशोर सर मैं बताऊं? मैंने बोला क्या? बोले सर 18 आएगा अगला, और सर उसके बाद 20 आएगा, सर 22 आएगा। मैंने बोला तुम तो जादूगर हो यार। बोले सर जादूगर नहीं, जादूगर नहीं, ये आपको लग रहा है कि हम जादूगर हैं, लेकिन हम जादूगर नहीं है। यहां पर हमने सीक्वेंस को ढूंढा। यहां पर हमने क्या किया सर? यहां पर हमने कुछ भी नहीं किया, सीक्वेंस को ढूंढा सर। एक पैटर्न नजर आ गया, एक पैटर्न जैसे ही नजर आ गया वैसे ही हमने क्या बोल दिया कि हमारा सीक्वेंस है। क्या पैटर्न नजर आया सर? सुनो ना, आपने 10 में ऐसा क्या जादू किया जो 12 बना? मैंने बोला प्लस टू किया सर। सिंपल, हम भी वही करते गए और हमारा अगला नंबर बनता गया। प्रीवियस टर्म में हमने एक नंबर को ऐसा ऐड किया ताकि हमारा क्या बन जाए, नेक्स्ट टर्म बन जाए, ताकि हमारा क्या बन जाए, नेक्स्ट टर्म बन जाए, ताकि हमारा क्या बन जाए, नेक्स्ट टर्म बन जाए, ताकि हमारा क्या बन जाए, नेक्स्ट टर्म बन जाए। अरे वाह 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 वाह, अब तो हम जादूगर हो गए। मैंने बोला कैसे सर? यहां से 22 में के बाद अगला नंबर बताऊं क्या? मैंने बोला बता। बोले 24। सर अगला बताऊं क्या? बोले बता 26। अगला बताऊं क्या? बता 28। सर कैसे? सर जादूगर। अरे जादूगर नहीं रहे, two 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 को ऐड करते जा रहा, इसलिए two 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 two. तारा नहीं बोलना, ठीक है, क्योंकि वो तो आप हो। अब यहां पर आप कर क्या रहे हो वो समझो ध्यान से, है ना। आप इसको क्या बोलते हो प्यार से? सर इसको हम प्यार से बोलते हैं ए वन। ए वन बोले तो सर, सर फर्स्ट पोजीशन पे 10 बैठा है ना, तो इसको फर्स्ट टर्म बोलेंगे। इसको आप क्या बोलोगे प्यार से? सेकंड टर्म। क्यों सर? क्योंकि सेकंड पोजीशन पे ये बैठा हुआ है। अच्छा आप इसको क्या बोलोगे? थर्ड टर्म। क्यों? क्योंकि सर तीसरी पोजीशन पे ये बैठा हुआ है। आप इसको क्या बोलोगे सर? फोर्थ टर्म। क्यों? क्योंकि चौथी पोजीशन पे ये बैठा हुआ है। आप इसको क्या बोलोगे? फिफ्थ टर्म। क्यों? क्योंकि पांचवी पोजीशन पे ये बैठा हुआ है। आप इसको क्या बोलोगे? ए सिक्स। क्यों? क्योंकि ये छठवीं पोजीशन पे बैठा हुआ है। और आप इसको क्या बोलोगे? सेवेंथ टर्म, क्योंकि आप ये क्या बैठा हुआ है? सातवीं पोजीशन पे बैठा हुआ है। ऐसे ही A eight, A nine, A ten आते जाएंगे। अब आपने सुनना, समझना ध्यान से, 10 में ऐसा क्या किया आपने जो आपके पास 12 बना? आपने सर एक 2 को ऐड किया, तो आपने मतलब अल्टीमेटली क्या किया, आपने ए वन में या फिर ए में क्या ऐड किया? डी को ऐड किया, तो आपके पास क्या बन गया सर? ए प्लस डी बन गया। आपने ए में क्या ऐड किया? डी को ऐड किया, तो आपके पास ए प्लस डी बन गया। अरे मतलब कि टेन प्लस टू ट्वेल्व बन गया, है ना, बात यही है ना, यही है। तो आपने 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 ध्यान से इधर देखना, आपने ए में ऐसा क्या ऐड किया, आपने ए में ऐसा क्या ऐड किया जो आपके पास ये बन गया? तो सर हमने ए में डी को ऐड किया। चलो ठीक है, अब बात को और ज्यादा ध्यान से। अब आपने ए में, अब आपने 10 में ऐसा क्या ऐड किया जो आपके पास 14 बन गया? सर हमने इस बार 10 में पहले तो प्लस टू तो किया, हमने 10 में प्लस टू तो किया, फिर सर हमने एक बार और प्लस टू किया तो हमारे पास क्या बन गया, 14 बन गया। तो आपने कितनी बार ऐड किया सर? मतलब कि ये तो देखो हमारे पास इसका नाम तो था सर ए, और सर हमने ए में क्या ऐड किया, सर डी को ऐड किया, और सर फिर से हमने क्या किया, फिर से हम सर हमने डी को ऐड किया, मतलब कि डी को आपने दो बार ऐड किया, तो ए में आपने दो बार ऐड किया तो आपके पास कितना बन गया, ए प्लस टू डी बन गया। हाँ ओके सर, मतलब कि आपको अगर फर्स्ट टर्म की बात करी जाएगी तो वो आपके पास ए होगी, अगर उसके अगली टर्म की बात करी जाएगी तो वो ए प्लस डी होगी, उसके अगली टर्म की बात की जाएगी तो ए प्लस टू डी होगी। क्यों? क्योंकि आप दो बार डी को ऐड करोगे पहली टर्म में ताकि आपको तीसरी टर्म मिले, और पहली टर्म में अब आप कितनी बार ऐड करोगे डी को? देखो अब आपको चौथी टर्म कब मिलेगी, जब आप पहली टर्म में कितनी बार ऐड करोगे डी को, तीन बार। तो चौथी टर्म में, चौथी टर्म निकालने के लिए आप पहली टर्म में तीन बार डी को ऐड करोगे। चलो अब देखो जरा, अब देखो, अब देखो, अब देखो, पहली टर्म से आप पांचवी टर्म निकालने के लिए कितनी बार डी को ऐड करोगे? सर पहली टर्म से पांचवी टर्म निकालने के लिए हम डी को एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार ऐड करेंगे। तो पहली टर्म में आप चार बार डी को क्या करोगे, ऐड करोगे। अच्छा फिर sir A plus five D हो जाएगा, ये तो ऐसा, सर ये तो ए प्लस सिक्स डी हो जाएगा, सर ऐसे ये चलता जाएगा। अच्छा ये आपने कैसे निकाला सर? जादूगर। अरे नहीं नहीं सही बताओ यार, प्लीज सही बताओ। अरे सर कुछ भी नहीं है, देखो आपने ये लिखा, फिर डी हो रहा, फिर टू डी हो रहा, थ्री डी हो रहा, फाइव फोर डी हो रहा, फाइव डी हो रहा, सिक्स डी हो रहा, अगला तो आप ही बता दो। हाँ मैं बता दूंगा seven D, eight D, nine D, ten D. अच्छा लेकिन आप लोग ये बात ध्यान रखना कि जितना यहां पर नंबर होगा ना, जितना यहां पर नंबर होगा उससे एक नंबर कम यहां होगा, जितना यहां पर नंबर होगा उससे एक नंबर कम यहां होगा, जितना यहां पर नंबर होगा उससे एक नंबर कम यहां पर होगा, जितना नंबर यहां पर होगा उससे एक नंबर कम यहां पर होगा। सिक्स है तो फाइव होगा, सेवन है तो सिक्स होगा, एट है तो सेवन होगा, नाइन है तो एट होगा, टेन है तो नाइन होगा। ठीक है, ठीक है सर, क्लियर हो गई। और यहीं से ही फॉर्मूला आता है आपका nth term of an AP का, बता दूंगा, वो दिक्कत नहीं लेने का। चलो अब अगर हम लोग बातों को ध्यान से समझें तो आपके पास टॉपिक आ गया standard form of an AP, arithmetic progression का एक स्टैंडर्ड फॉर्म। क्या बोलता है sir? Standard form of the arithmetic progression is given by the formula A, A में क्या ऐड किया, डी को, फिर A plus two D, A plus three D, A plus four D, A plus five D, A plus six D आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, कंसीडर करना है इनफाइनाइट arithmetic progression को। देखो फाइनाइट क्या होता है और इनफाइनाइट क्या होता है वो चीज तो मैं आपको समझा दूंगा। फाइनाइट में आपके पास लास्ट टर्म गिवन होता है और इनफाइनाइट में लास्ट टर्म गिवन नहीं होता। लास्ट टर्म बोले तो जैसे कि मान के चलो हम लोग ले रहे हैं आपके इवन नंबर, वो भी कितने तक ले रहे हैं, 98 तक ले रहे हैं। मतलब कि अब आप लिखोगे 2 4 6 8, किशोर सर बस करो, कितना लिखोगे, थक जाओगे किशोर सर, क्योंकि सर अब आप सोचो इसके बाद नहीं लिख पाओगे आप। एक काम करो किशोर सर, डॉटेड लगाओ, डॉट, और सर 98 तक एंड कर दो उसको। अच्छा, इसका मतलब मैं समझ गया कि आपके पास यहां पर क्या है, एक ऐसा प्रोग्रेशन है जिसमें आप 2 2 2 2 2 को ऐड करते जाओगे, साथ साथ में आपको ये कहां तक लेके जाएगा, सिर्फ 98 तक लेके जाएगा। आपको ये कहां तक लेके जाएगा, आपको ये 98 तक लेके जाएगा। आप इसको बोल देते हो लास्ट टर्म। क्या बोल देते हो, लास्ट टर्म। अब अगर आपकी लास्ट टर्म यहां पर डिफाइंड है तो ऐसे ऐसे प्रोग्रेशन को आप कहते हो आपका फाइनाइट प्रोग्रेशन। और फाइनाइट प्रोग्रेशन अगर बोल रहे हैं मतलब कि हम तो सीक्वेंस भी वर्ड यूज कर सकते हैं, हम तो यहां पर सीक्वेंस भी वर्ड यूज कर सकते हैं, क्योंकि मेरे सारे प्रोग्रेशन क्या होते हैं, मेरे सारे के सारे प्रोग्रेशन सीक्वेंस होते हैं। तो उस हिसाब से सर ये मेरा क्या है, फाइनाइट प्रोग्रेशन है। ये हो गया आपका केस नंबर 1 कि जब आपको लास्ट टर्म क्या होगी, जब आपको लास्ट टर्म गिवन होगी। और आप मान के चलो अगर आपके पास लास्ट टर्म गिवन नहीं है, अब अगर आपके पास लास्ट टर्म गिवन नहीं है मतलब कि कुछ ऐसा, 1 के बाद 4 आ रहा है, 4 के बाद 7 आ रहा है, देखो यार 1 के बाद 4 आ रहा है, 4 के बाद 7 आ रहा है, 7 के बाद 10 आ रहा है, 10 के बाद 13 आ रहा है, और ऐसे करते करते यहां पर लास्ट टर्म डिफाइंड नहीं है, लास्ट टर्म यहां पर डिफाइंड नहीं है। यहां पर, यहां पर, यहां पर क्या बोल रहा हूं मैं कि last term is not defined, मतलब वहां पर आपके पास लास्ट टर्म डिफाइंड नहीं है, तो उस हिसाब से आपको क्या बोल देगा वो, उस हिसाब से आपको वो बोल देगा, उस हिसाब से आपको ये बोल देगा कि ये आपके पास कैसा है, ये आपके पास इनफाइनाइट प्रोग्रेशन है। क्या है सर, ये आपके पास इनफाइनाइट प्रोग्रेशन है क्योंकि यहां पर आपके पास लास्ट टर्म नहीं है। क्लियर हो गई ये बात, क्लियर हो गई। तो जब आपके पास लास्ट टर्म नहीं हो तो आप उसको इनफाइनाइट प्रोग्रेशन बोलोगे, जब आपके पास लास्ट टर्म हो तो वो आप क्या बोलोगे, फाइनाइट बोलोगे। एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, ले लिया स्क्रीनशॉट? हाँ सर ले लिया। तो बस ये आपके पास क्या हो गया, ये आपके पास केस 2 हो गया।
ठीक है ना। ये हो गया आपके पास केस टू, कि जब आपके पास लास्ट टर्म नहीं होगी तब की बात है ये। ठीक है सर, एक बार जल्दी से हो गया मुझसे तो स्क्रीनशॉट। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल में क्या बोल रहा है कि भैया यहां पर सीक्वेंस में आपके पास ये है और आपके पास एक और एग्जाम्पल है जिसमें कि सीक्वेंस आपके पास ये है, तो ये आपके पास ap में है कि नहीं वो बताओ, ये आपके पास ap में है या नहीं वो बताओ। तो आप ap में तो बता दोगे कि आपके पास क्या हो रहा होगा, आपके पास एक फिक्स्ड नंबर ऐड हो रहा होगा। अच्छा, लेकिन हम लोग ap में ना ऐसे नहीं बोलते कि हमारा फिक्स्ड नंबर ऐड हो रहा है कि नहीं हो रहा। आप ऐसे देख के बोल तो दोगे कि भैया वन में हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, थ्री को ऐड कर रहे हैं, फिर फोर में हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, थ्री को ऐड कर रहे हैं, फिर सेवन में हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, थ्री को ऐड कर रहे हैं, टेन में हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, थ्री को ऐड कर रहे हैं, तो ये पक्का ap में होगा, ऐसे हम लोग बोल सकते हैं। लेकिन यहां पर ना चीजों को बताने के लिए एक अलग तरीका होता है, वो क्या होता है वो बताता हूं आपको। ये आपके पास क्या होता है सर, ए वन होता है, ये आपके पास ए टू होता है, ये आपके पास ए थ्री होता है, ये आपके पास ए फोर होता है, ये आपके पास ए फाइव होता है। अब अगर आपको कोई भी सीक्वेंस को बताना है कि वो एक ap फॉर्म कर रहा है या फिर नहीं कर रहा, तो आपके पास तरीका ये होता है कि आपको उसका कॉमन डिफरेंस फाइंड करना होगा, मतलब कि हमारा कच्चा नींबू निकालना होगा। अब कच्चा नींबू अगर बदल जाएगा तो वो ap नहीं होगा, और अगर कच्चा नींबू सेम रहेगा, क्योंकि भैया कच्चा नींबू दोगला होता है, दोनों टीम के साथ खेलता है, कच्चा नींबू दोगला है, दोनों टीम के साथ खेलेगा। अगर कच्चा नींबू आपका बराबर होगा हर, हर केस में, तो आपके पास आप बोल दोगे कि ये जो सीक्वेंस है ये ap फॉलो कर रहा है। और अगर आपके पास कच्चा नींबू बराबर नहीं होगा, है ना, कच्चा नींबू बोले तो आपके पास डी। अच्छा, डी कैसे निकलता है? डी निकलता है next term minus previous term से, next term minus preceding term या next term minus previous term. लिख दूं पूरा पूरा? हाँ लिख दो, लिख दो, लिख दो। अच्छा लिख देता हूं, फिर यहीं पे हम लोग रब कर देंगे। Next term minus previous term. Clear हो गई बात? क्लियर हो गई। मतलब कि आपके पास डी कैसे आता है सर? नेक्स्ट टर्म। अच्छा, वन के बाद नेक्स्ट टर्म कितनी है? फोर, माइनस प्रीवियस उसकी कितनी है? वन, तो कितना आया सर? तीन आया। अच्छा, डी हम लोग और भी तो तरीके से निकाल सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट टर्म कौन सी ले लेते हैं? अब हम लोग ले लेते हैं टेन। चलो टेन मत लो, टेन से पहले भी आपके पास क्या ले लो, सेवन ले लो। तो अब आपके पास क्या ले लो, सेवन ले लो। सेवन में से क्या माइनस करो, सेवन में से फोर को माइनस करो तो कितना आ रहा है, थ्री। अच्छा अभी भी हमें क्या नहीं हुआ, यकीन नहीं हुआ, तो हम और निकालेंगे, एक और कच्चा नींबू निकालेंगे, जिसमें कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस बार टेन में से माइनस करेंगे, मतलब कि नेक्स्ट टर्म माइनस उसकी प्रीवियस टर्म आ गया थ्री। चलो अभी भी हमें यकीन नहीं हो रहा, तो अभी भी हम क्या करेंगे, अभी भी हम लोग अभी भी हम लोग क्या करेंगे, अभी भी हमें यकीन नहीं हो रहा तो हम इस बार थर्टीन में से टेन को माइनस करेंगे। तो थर्टीन में से जब हमने टेन को माइनस किया तो हमारे पास थ्री आया। इसका ये मतलब है कि जब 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 आपका कॉमन डिफरेंस सेम आएगा next term minus previous term करने पर, तब आप उसको क्या बोल दोगे, तब आप उसको बोल दोगे कि यस ये जो सीक्वेंस है ये आपका ap फॉर्म कर रहा है। ये जो आपका सीक्वेंस है given sequence forms in ap, given sequence form in ap, correct है, बोल दोगे आप, ऐसा बोल दोगे। लेकिन आपको लग रहा है क्या कि ये तरीका सही है? अरे भैया ये तरीका सही नहीं है। आपको डी बराबर next term minus previous term तो लिख दोगे, लेकिन ये फोर्थ कौन सी टर्म है? तो सर ये आपकी सेकंड टर्म है ना यार, और आपके पास वन क्या है सर, ये तो फर्स्ट टर्म है। तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा भैया, ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है ना, ऐसे लिखना पड़ेगा, ध्यान रखना। मतलब कि आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे सर कि मैंने यहां पर A2 में से A1 को जब माइनस किया ना तो मेरे पास थ्री आया। अच्छा, और आपके पास सेवन और फोर, सेवन कौन सा टर्म था सर, सेवन था थ्री और फोर था सेकंड टर्म, तो आपने A3 में से A2 को माइनस किया। अच्छा आपके पास टेन और सेवन कौन सा कौन सा टर्म था सर, सिंपल सी बात है, आपके पास टेन कौन सा टर्म था, टेन था फोर्थ टर्म, और फोर्थ टर्म में से आपने थर्ड टर्म को क्या करा, माइनस करा, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं थर्टीन माइनस टेन, तो थर्टीन माइनस टेन का क्या मतलब हो जाता है यहां पर, थर्टीन माइनस टेन का मतलब हो जाता है कि आपने फिफ्थ टर्म में से फोर्थ टर्म को माइनस करा। समझ गए बात को? हाँ सर समझ गया। तो आपका कॉमन डिफरेंस ऐसा निकलेगा, और जब जब कॉमन डिफरेंस अगर सेम आएगा ना, मतलब कच्चा नींबू अगर दोगला नहीं होगा, धोखेबाज नहीं होगा, अगर वो सेम देगा ना तो आपका जो गिवन सीक्वेंस होगा ना फॉर्म करेगा वो ap को, तो गिवन सीक्वेंस फॉर्म ap. अब आप लोग मुझे इसमें बताओ जरा, कच्चा नींबू निकालने पर ही हम लोग क्या बता पाएंगे, कच्चा नींबू निकालने पर ही हम लोग ये बता पाएंगे कि जो हमारा सीक्वेंस है ना वो प्रोग्रेशन है कि या फिर नहीं है। क्लियर, करेक्ट है? करेक्ट है। तो ये आपके पास फर्स्ट टर्म हो गई, ये आपके पास सेकंड टर्म हो गई, ये आपके पास थर्ड टर्म हो गई और ये आपके पास फोर्थ टर्म हो गई। अच्छा एक बात, एक बात, एक बात, एक बात आप मुझे केटीक्यू में बताना, आप मुझे जरा केटीक्यू में बताना कि ये आपके पास, बोले तो किशोर तेजवानी सर का क्वेश्चन है कि ये आपके पास फाइनाइट है या फिर एक इनफाइनाइट सीक्वेंस है।
फाइनाइट है या फिर आपके पास इनफाइनाइट है, बताना। क्योंकि भैया मैं अगर यहां पर सारी चीजों को देख पा रहा हूं तो मैं यहां पर यह देख पा रहा हूं कि यहां पर इनफाइनाइट चीजें चल रही हैं मेरे पास। मेरे पास कैसी चल रही हैं सारी की सारी चीजें? इनफाइनाइट चल रही हैं। ठीक है, एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लो। देखा क्या? हाँ सर देखा। तो बस अब आप एक बात को यहां पर ध्यान से समझो, क्योंकि यहां पर मुझे एंड टर्म नहीं दिख रहा भैया, एंड टर्म नहीं दिख रहा, तो आप मेरे को बताना फाइनाइट है या इनफाइनाइट है। अब हम लोग इस सीक्वेंस के हिसाब से चीजों को देखते हैं। तो आप लोग यहां पर क्या करो, आप लोग यहां पर डी को निकालो। क्या करो, आप लोग यहां पर डी को निकालो। अगर डी सेम आ रहा है तो ये जो सीक्वेंस है ये फॉर्म कर रहा होगा ap को, अदरवाइज नहीं कर रहा होगा। डी को हम निकाल रहे हैं second term minus first term से, मतलब कि आपके पास सेकंड टर्म है सेवन और माइनस कर दोगे आप इलेवन से। अच्छा सर ऐसे मजा नहीं आ रहा, सर एक काम करो इसी के नीचे लिखो, सेकंड टर्म है आपके पास सेवन और आपके पास फर्स्ट टर्म है इलेवन, तो सेवन में से इलेवन को जब माइनस करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, माइनस का फोर आ जाएगा। ठीक है, आगे की बात, अब अगर आप लोग डी और कैसे निकालोगे sir, third term minus second term करके निकालेंगे। चलो थर्ड टर्म आपके पास है थ्री और सेकंड टर्म है आपके पास सेवन, तो थर्ड में से अगर आप थ्री में से सेवन को माइनस करोगे तो माइनस का फोर आ रहा है, माइनस का फोर माइनस का फोर, पर अभी भी हमें कच्चा नींबू पे शक हो रहा है, तो हम एक और बार डी को निकाल के देखेंगे कैसे, fourth term minus third term से। वैसे तो दो बार ही निकालोगे ना तो दो बार में ही आपको पता चल जाएगा कि डिफरेंस आपके पास कितना आ रहा है, माइनस फोर माइनस फोर आ रहा है ना, तो यहां पर ही आप वैसे तो बोल दोगे कि सीक्वेंस आपका ap फॉर्म हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं आपको यहां पर यह बताना चाह रहा हूं, क्लियरिटी देना चाह रहा हूं कि आपका अगर कॉमन डिफरेंस सेम आएगा तो आपको बोल देना है भैया कि सीक्वेंस आपका प्रोग्रेशन है। ठीक है, तो ए फोर में से माइनस वन में से आपको क्या माइनस करना पड़ेगा, माइनस थ्री माइनस करना पड़ेगा, है ना। तो आपके पास कितना आ जाएगा, माइनस का फोर आ जाएगा। आप चीज को बस समझो, आप बस चीज को समझो कि जो जो चीजें मैं समझा रहा हूं, एक बार जल्दी से बता दो कि चीजें क्लियर हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं। सर भयंकर तरीके से चीजें क्लियर हो रही हैं। और आपका यहां पर भी केटीक्यू बन गया, केटीक्यू ये बन गया कि आपको बताना है भैया कि ये आपका फाइनाइट है या फिर आपका इनफाइनाइट है। ठीक है, फाइनाइट है या फिर आपका इनफाइनाइट है, तो ये चीज आप मुझे बता देना। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, एक प्यारा वाला ले लिया, आगे बढ़ सकते हैं, बढ़ सकते हैं। तो जैसे ही अब हम आगे बढ़े, आगे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस खड़े हुए हैं हमारे लिए। तो क्वेश्चंस आपके क्या क्या बोल रहे हैं देखना। सर क्वेश्चन नंबर वन बोल रहा है कि आपको ap बनाना है, राइट एन ap, जिसका फर्स्ट टर्म आपके पास टेन है और आपका कॉमन डिफरेंस कितना है, थ्री है। आपका कॉमन डिफरेंस कितना है, थ्री है। ठीक है, आपको ap बनाना है ना, ap मैं आपको बना के देता हूं।
वैसे तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे भैया देखो फर्स्ट टर्म है, है ना। अब फर्स्ट टर्म में आप कुछ ना कुछ ऐसा ऐड कर रहे होगे जिसमें कि आपको क्या मिल रहा होगा, अगला टर्म मिल रहा होगा, तो वो पक्का क्या कर रहे होगे, थ्री को ऐड कर रहे होगे। तो टेन में थ्री को ऐड करोगे तो आपके पास कितना मिलेगा सर, ट्वेंटी कहां से मिलेगा, आपके पास तो थर्टीन मिलेगा। अच्छा थर्टीन में आप थ्री को जब ऐड करोगे तो आपको क्या मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा। सिक्सटीन में आपके पास जब आप थ्री को ऐड करोगे तो आपके पास कितना मिलेगा, नाइनटीन मिलेगा। बस करो सर, ये बन गई ap. लेकिन आप ऐसे वहां पर नहीं बता पाओगे, आप ऐसे वहां पर नहीं बता पाओगे। आपको वहां पर क्या करना पड़ेगा, आपको वहां पर उसको प्रॉपर तरीके से सारी चीजें बतानी पड़ेंगी। जैसे कि आप यहां पर पूरा पूरा उसको लिख के बताना कि भैया मेरे पास जो फर्स्ट टर्म है वो कितनी है, टेन है। जो मेरे पास कॉमन डिफरेंस है वो कितना है, मेरे पास जो कच्चा नींबू है वो कितना है, मेरे पास जो कच्चा नींबू है वो है मेरे पास कितना, थ्री। इसका क्या मतलब हुआ सर, फर्स्ट टर्म का मतलब ए, तो ए आपके पास टेन है। अच्छा ए आपके पास कितना है, ए आपके पास टेन है, और आपके पास डी कितना है, तो सर उस हिसाब से डी मेरे पास थ्री है। क्लियर हो गई सर बात। अब हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, हम लोग यूज कर सकते हैं हमारा standard form of an ap को। क्या यूज करना, आप लोग यूज करना standard form of an ap. ये sir standard form of an ap क्या होता है? अरे भैया standard form of an arithmetic progression, जो कि जो कि जो कि आपका बोलता है कि अगर आपको इनकी मदद से आगे वाली टर्म चाहिए है, मतलब अगर आपको एक ap फॉर्म करना है तो आपको ए, अगला हो जाएगा ए प्लस डी, अगला हो जाएगा ए प्लस टू डी, अगला हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, और ऐसे ही आपका क्या हो जाएगा, ऐसे ही आपका ap फॉर्म हो जाएगा। अच्छा करके देखे क्या, चलो आ जाओ करके देखते। ए आपका कितना है, टेन है सर। अब आपका अगला टर्म कैसे बनेगा सर, अगला टर्म बनेगा जब मैं ए में डी को ऐड कर दूंगा, मतलब टेन में थ्री को ऐड कर दूंगा, जब मैं टेन में थ्री को ऐड कर दूंगा। अच्छा अगला कब बनेगा सर, अगला तब बनेगा जब मैं ए में टू डी को ऐड कर दूंगा, मतलब सर टेन में जब मैं टू का मल्टीप्लाई कर दूंगा डी से, ठीक है सर। और सर अगला कब बनेगा, अगला बनेगा सर जब मैं ए में बोले तो टेन में जब मैं तीन गुना कर दूंगा किसका, डी का, बोले तो थ्री का। क्लियर हो रही है सारी चीजें? हाँ सर क्लियर हो रही है। ऐसे ही ये मेरा बन जाएगा। अब फाइनलाइज हम लोग कर देते हैं चीजों को कि ये तो हो गया, चलो ठीक है टेन, ये हो गया हमारे पास थर्टीन, ये हो गया हमारे पास थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और टेन हो जाएगा आपके पास सिक्सटीन, और ये हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, टेन और नाइन आपके पास हो जाएगा नाइनटीन। और ऐसे ही करके हमने क्या बना दिया, हमने बना दिया हमारा ap. ये देख लो, ये देख लो और ये देख लो, समझ गए? तो ये आपका क्या बन गया, यही आपका बन गया आपका प्यारा प्यारा आपका दुलारा arithmetic progression.
क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई। एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि ऐसे ही आपको क्या करना पड़ेगा, हर क्वेश्चन को करना पड़ेगा, ठीक है। कर लोगे आप लोग? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। तो जैसे ही हम लोग आगे बढ़े, अब आगे हमारे पास एक नया क्वेश्चन आ गया। फड़ो फड़ो, पहले आप लोग फड़ो, पहले आप लोग फड़ो और फिर आगे हम लोग पढ़ाएंगे। फिर से आपको ap फॉर्म करना है, जिसमें कि फोर क्या है आपकी इस बार फर्स्ट टर्म है और माइनस थ्री क्या है आपके पास कॉमन डिफरेंस है, ठीक है। आ जाओ, घबराना नहीं है। सबसे पहले तो क्वेश्चन से आपको क्या करना है, आपको ap फॉर्म करना है, जिसमें कि फोर आपके पास क्या बोला है फर्स्ट टर्म है और माइनस थ्री आपके पास क्या बोला है, आपके पास कॉमन डिफरेंस है, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म आपको दी हुई है, पूरा पूरा अभी तो अच्छे से समझाता हूं। फर्स्ट टर्म आपको दी हुई है मतलब कि ए, वो कितनी दी हुई है, फोर दी हुई है। अच्छा, अब आपको अगर मैं बात करूं कॉमन डिफरेंस की, बोले तो हमारा प्यारा वाला कच्चा नींबू, तो कच्चा नींबू कितना है हमारे पास सर, कॉमन डिफरेंस है आपके पास माइनस का थ्री, ठीक है। अब आपको ap फॉर्म करना है, तो ap आपका कैसे फॉर्म होगा sir, standard form of an ap से ही फॉर्म होगा, ठीक है। तो standard form of an ap क्या होता है sir, standard form of an AP होता है कि आपको प्यार से ए में क्या ऐड करना है, डी को ऐड करना है, फिर आप ए में टू डी को ऐड करना है, फिर आपको ए में थ्री डी को ऐड करना है और बस ऐसे ही करते चले जाना है। अब ध्यान से समझो, ए आपके पास कितना है फोर, फोर में आपने क्या ऐड किया, फोर में आपने डी बोले तो माइनस थ्री को ऐड किया, तो आपको अगला मिलेगा। अब आपने ए में क्या ऐसा ऐड किया सर, आपने टू डी ऐड किया, मतलब टू का मल्टीप्लाई किया माइनस के थ्री के साथ। फिर आपने ए में क्या ऐड किया, फिर आपने ए में माइनस के थ्री को और ऐड किया। लेकिन सर आप ए लिख क्यों नहीं रहे हो, बात तो सही है यार, ए तो लिखना पड़ेगा। ए कितना है सर फोर, ए कितना है सर फोर, ए कितना है सर फोर। फोर में आपने ऐसा क्या ऐड किया सर, तीन गुना हमने किया कॉमन डिफरेंस का, तीन गुना किया हमने कॉमन डिफरेंस का, और बस सर हम ऐसे ही क्या करते जाएंगे, करते चले जाएंगे, ठीक है। तो अब अगर हम लोग बात करें तो भैया ये तो हो गई हमारी चार दिन की चांदनी, और फिर भैया आ जाएगी अंधेरी रात। तो फोर हो गया। अब sir plus minus minus four में से थ्री को हमने घटाया तो हमारे पास एक फटाक से आ गया, देखा चार से सीधा एक हो गया। अब आपके पास यहां पर क्या हो गया, माइनस का सिक्स, तो यहां पर आपके पास कितना हो जाएगा, अरे भैया माइनस का सिक्स हो गया, तो माइनस का सिक्स अगर हो गया तो यहां पर माइनस का टू बचेगा ना, और यहां पर हो गया आपके पास माइनस का नाइन, माइनस का नाइन अगर बचेगा आपके पास तो यहां पर आपके पास क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा आपके पास माइनस का फाइव।
क्योंकि आपके पास माइनस का नाइन प्लस फोर माइनस का फाइव और ऐसे ही ये सारी चीजें क्या होंगी, चलती जाएंगी। और यही आपके पास क्या है, यही आपके पास है arithmetic progression. Arithmetic progression clear हो गई बात एकदम बढ़िया बवाल तरीके से। अरे सर भयंकर बवाल तरीके से, इस बार तो बवाल पेपर में मचेगा सर कि जब हम लोग बढ़िया तरीके से फोड़ के आएंगे ना और लिख के आएंगे कि भैया हमने Magnet Brains से पढ़ा तुम भी पढ़ लो, हमने Magnet Brains से पढ़ा तुम भी पढ़ लो। मतलब बच्चों को बोलना है यार ऐसा। हाँ हाँ बच्चों को ही बोलेंगे सर, बच्चों को ही तो बोल रहे हैं हम लोग। ठीक है, हो गया क्या, ये चीजें आ गई आपको समझ में पक्का? ठीक है, एक केटीसी हो जाए क्या, एक केटीसी हो जाए, हो जाएगा। चलो आ जाओ, अब इसी बात पे किशोर सर आपको लिखवाएंगे एक केटीसी। क्या केटीसी बोले तो किशोर तेजवानी कंसेप्ट। चल किशोर तेजवानी कंसेप्ट से पहले एक ये वाले का स्क्रीनशॉट तो ले ले, लिया था क्या? अरे ले लिया स्क्रीनशॉट, हाँ ले लिया सर। चलो अब अगर ले लिया तो बात कर लेते हैं हम लोग केटीसी की, क्योंकि केटीसी की बात कर रहे थे। अब केटीसी में क्या बताना है, अब आपको केटीसी में कुछ बताना पड़ेगा मेरे को। देखो, if the common difference of an AP, if the common difference of an AP is positive, then the AP, या फिर डायरेक्टली लिख रहा हूं, the AP is increasing. ठीक है, सेकंड पॉइंट ध्यान से कि भैया अगर आपका कॉमन डिफरेंस, अगर आपका कॉमन डिफरेंस जीरो हुआ, the AP is constant. ठीक है, एक बात और, अगर आपका कॉमन डिफरेंस निगेटिव हुआ, अगर आपका कॉमन डिफरेंस निगेटिव हुआ तो जो आपका एपी है वो आपका डिक्रीज करेगा।
ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज थी, इसलिए आपको बतानी जरूरी समझी कि अगर आपके पास, अगर आपके पास जो कॉमन डिफरेंस है ap का वो अगर पॉजिटिव है तो आप बोल दोगे कि जो आपका ap है ना वो बढ़ रहा है, और अगर आपके पास जो कॉमन डिफरेंस है ना ap का अगर वो जीरो है तो आप बोल दोगे कि जो आपका ap है वो कांस्टेंट चल रहा है। और अगर जो आपका कॉमन डिफरेंस निगेटिव जाएगा ना तो आप बोल दोगे कि जो ap है ना आपका वो कमजोर पड़ रहा है, धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है, कम पड़ रहा है। ठीक है, तो ये था आपका केटीसी। तो केटीसी का मतलब तो आप बहुत अच्छे से जानते ही होंगे, और अगर नहीं जानते हैं तो लोगों से पूछ लीजिएगा, क्योंकि यह है किशोर तेजवानी का कंसेप्ट। हो गया, चलो आगे बढ़ सकते हैं क्या? अरे बेहतरीन तरीके से बढ़ सकते हैं सर। तो बस ये सारी चीजें हो गई, ये क्वेश्चंस हो गए। अब जैसे कि अच्छा इसी क्वेश्चन में देख लो, आपके पास कॉमन डिफरेंस निगेटिव था, केटीसी के हिसाब से कॉमन डिफरेंस अगर आपका निगेटिव होगा तो ap आपका कम होगा। अब जो आपका ap था वो कम हो रहा है, फोर था, वन था, माइनस टू था, माइनस फाइव था। समझ गए बात को? अच्छा कंसेप्ट है ना, चलो अच्छा कंसेप्ट है। तो आगे की बात समझते हैं। अब आपके पास क्या है सर यहां पर? अब तो आसान आसान क्वेश्चन अब तो खुद ही कर लोगे, है ना, खुद ही कर लोगे ना, खुद ही कर लेंगे, एक्सपर्ट। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री। बोल रहा है सर कि हमें बताना है ap, हमें ap बताना है जिसमें कि आपका फर्स्ट टर्म और उसका कॉमन डिफरेंस कितना है, माइनस वन पॉइंट टू फाइव है और माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव है रिस्पेक्टिवली। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। गिवन क्या क्या दिया हुआ है? गिवन दिया हुआ है सर आपको फर्स्ट टर्म कितना, फर्स्ट टर्म दिया सर माइनस में वन पॉइंट टू फाइव। अच्छा, और कॉमन डिफरेंस कितना दिया है सर? कॉमन डिफरेंस हमें दिया है, कॉमन डिफरेंस दिया सर नेगेटिव, मतलब सर बात पक्की है कि इस बार भी ap क्या हो रहा होगा, कम हो रहा होगा, क्योंकि ये चीज हम समझ गए कहां से, केटीसी से। ठीक है, मतलब कि आपको ए कितना दिया है, ए दिया है माइनस में वन पॉइंट टू फाइव, और आपको डी कितना दिया है सर, डी दिया है माइनस में जीरो पॉइंट टू फाइव। अब आपके पास क्या होता है सर, अब आपके पास standard form of an ap जानते हो, क्या जानते हैं sir, standard form of an ap, standard form of an ap को हम लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। क्या जानते हो कि सर हो जाता है ए, ए प्लस में डी, ए प्लस में टू डी और ए प्लस में थ्री डी, और ऐसे करते करते ये जाता जाएगा, ऐसे करते करते ये आपका जाता जाएगा। लिखते जाओ, माइनस में वन पॉइंट टू फाइव, कॉमा माइनस में 1.25 प्लस आपके पास d कितना है, d है आपके पास माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। और आपके पास a प्लस टू डी, देखो a प्लस टू डी, a आपके पास है माइनस में 1.25 प्लस टू और d है आपके पास माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। अब आपके पास कितना आ जाएगा, अब आपके पास अगला लाना पड़ेगा आपको, है ना। तो अगले के लिए आपके पास a प्लस थ्री डी, तो a तो है आपके पास minus one point two five plus three और d है आपके पास माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी करते हैं। चलो, तो आपके पास क्या बन गया, माइनस वन पॉइंट टू फाइव। अच्छा, ये हो जाएगा प्लस माइनस माइनस, तो माइनस माइनस प्लस। अब 1.25 माइनस 0.25 को ऐड करना है भैया, तो आपके पास हो जाएगा माइनस वन पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। अब यहां से जब आप इस पूरे को सॉल्व करोगे तो यहां पे हो जाएगा आपके पास माइनस जीरो पॉइंट फाइव जीरो और माइनस जीरो पॉइंट फाइव जीरो जब आप इसमें ऐड करोगे तो आपके पास आ जाएगा माइनस वन पॉइंट सेवन फाइव, फिर आ जाएगा आपके पास माइनस टू पॉइंट जीरो जीरो, और बस ऐसे ही ये कहानी क्या होगी, चलती रहेगी। और अगर ये कहानी ऐसे ही चलती रहेगी तो आप इसको बोल दोगे ये है आपका arithmetic progression. क्लियर हो गई बात? अरे क्लियर हो गई कि नहीं हो गई, जल्दी जल्दी बता दो भैया। हो गई सर, बढ़िया तरीके से क्या हो गई है, क्लियर हो गई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब अगर आपके पास आगे क्वेश्चन आए तो आगे क्वेश्चन को हमें प्यार से ही डील करना, ज्यादा गुस्सा नहीं दिखाना क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है for the following arithmetic progression write the first term और उसका कॉमन डिफरेंस। अब फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस आपको निकालना आता है। देखो कॉमन डिफरेंस के लिए वैसे तो मैंने आपको बता दिया कि क्या करना होता है, next term minus previous term करना होता है, है ना। आपको कॉमन डिफरेंस के लिए ध्यान रखना, कॉमन डिफरेंस क्योंकि हमारा कच्चा नींबू ही है, तो उसके लिए हमें करना पड़ता है next term minus previous term, है ना, या फिर प्रीसीडिंग टर्म। क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई। तो अब अगर हम लोग आगे चीजों को ध्यान से समझें तो इस हिसाब से हमें क्या बताना है, फर्स्ट टर्म बताना है और कॉमन डिफरेंस बताना है। तो चलो बता देते, कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर कर लेते हम लोग चीजों को। सर देखो यहां पर आपके पास यही हो जाएगा इसका फर्स्ट टर्म तो, है ना, कितना हो जाएगा सर 0.6। लेकिन सर अगर हम लोग बात को ध्यान से समझें तो आपके पास ये तो हो जाता है ए वन, ये हो जाएगा आपके पास ए टू, ये हो जाएगा आपके पास ए थ्री, ये हो जाएगा आपके पास ए फोर। हमें यहां पर दिया हुआ है, हमें यहां पर दिया हुआ है कि ये arithmetic progression है। अगर arithmetic progression है तो आप इसका फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस बताओ, तो बता देंगे। सर सीधा सीधा आपके पास पहले वाले ही क्वेश्चन में फर्स्ट टर्म की अगर हम बात करें तो फर्स्ट टर्म होता है सर हमारे पास ए, तो और ए है हमारे पास 0.6। क्लियर हो गई सर बात। अरे सर लेकिन यहां पर तो कच्चा नींबू भी पूछा है, यहां पर तो सर इसने कच्चा नींबू भी पूछा है, बोले तो सर इसने कॉमन डिफरेंस डी भी पूछा है, तो मैंने बोला निकाल दो ना। अरे A two minus A one से निकाल दो, A three minus A two से निकाल दो, A four minus A three से निकाल दो, A five minus A four से निकाल दो, जिससे मन पड़ रहा है उससे निकाल दो। मैं तो A two minus A one से, सर तीन चार बार क्यों नहीं निकालेंगे यहां पर? शक नहीं हो रहा इस बार कच्चा नींबू पे? अरे नहीं हो रहा क्योंकि दिया है, बोल तो रहा है वो arithmetic progression है, अगर है तो फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस बता दो, बता देंगे। चलो सर A2 हमारे पास कितना है, हमारा A2 है हमारा B2 1.7 और A1 है सर 0.6। सर आ गया, मैंने बोला कौन, बोले sir common difference D, common difference D आ गया, कितना आया 1.6, अरे 1.1, हाँ हाँ 1.1। तो A आपके पास आ गया 0.6, D आपके पास आ गया 1.1। क्लियर हो गई बात? अरे भयंकर तरीके से क्लियर हो गई। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर आगे हम लोग बात करें तो हम लोग बात करेंगे सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है सीधा सीधा आपके पास। अच्छा एक बात और ध्यान रखना, आप लोग फर्स्ट टर्म को ए भी बोलते हो और साथ साथ में क्या बोलते हो, ए वन भी बोलते हो, है ना। क्या क्या बोलते हो? फर्स्ट टर्म को आप ए भी बोलते हो, साथ साथ में आप लोग क्या बोलते हो, साथ साथ में आप लोग डी भी बोलते हो। अरे सर डी नहीं, ए वन या ए, बात एक ही है। जल्दी से एक बार प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया स्क्रीनशॉट? हाँ सर ले लिया। तो बस यही बात हो गई। और दूसरी बात आपकी ध्यान रखना कि आप अगर ध्यान से देखोगे फर्स्ट टर्म को, तो फर्स्ट टर्म को ध्यान रखना कि आप ए वन भी बोलते हो और साथ साथ में क्या बोलते हो, ए भी बोलते हो। और ये तो आपका कच्चा नींबू रहेगा ही रहेगा डी। ठीक है सर, अब आगे की बात कर लेते हैं और ये वाला क्वेश्चन कर ही लेते हैं। हमें क्या निकालना है इसमें, इसके हिसाब से फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस निकालना है। तो फर्स्ट टर्म तो हमारे पास कितनी हो जाएगी, फर्स्ट टर्म बोले तो ए, और ए है हमारे पास वन बाय थ्री। चलो आगे बढ़ो। अब अगर हम लोग आगे की बातों को समझें तो हमें निकालना रहेगा कॉमन डिफरेंस। तो कॉमन डिफरेंस कैसे आएगा sir, A two minus A one से आएगा। अब ए टू आपके पास कितना है, five by three minus one by three, five by three minus का वन बाय थ्री। तो five by three minus one by three में से थ्री आ गया और नीचे ऊपर हो जाएगा आपके पास माइनस, मतलब कि सीधा सीधा अगर डायरेक्टली हम लोग करें चीजों को लेके तो आपके पास कितना आ जाएगा, फोर बाय थ्री आ जाएगा। ये हो गया आपके पास कॉमन डिफरेंस और वो हो गया आपके पास ए। इतनी आसानी से हम लोग कर लेते हैं, है ना।
ये हो गया आपके पास ए और ये हो गया आपके पास कॉमन डिफरेंस। एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट लो तो हम लोग आगे बढ़े, बढ़ लें, आगे बढ़ लें, चलो आगे। अब आ गया हमारे पास कौन सा क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन। और फिफ्थ क्वेश्चन में हमारे पास क्या बोला जा रहा है वो समझो। फिफ्थ क्वेश्चन में हमारे पास क्या बोला जा रहा है वो थोड़ा समझना। देखो बोल रहा है number of students left in the school auditorium from the total strength of thousand students, ठीक है, when they leave the auditorium in the batches of 25, in this situation the sequence forms an AP. आपसे वो पूछ रहा है कि भैया आपके पास नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लेफ्ट है स्कूल ऑडिटोरियम में टोटल स्ट्रेंथ में से, अब आपके पास स्टूडेंट्स कितने हैं, हजार स्टूडेंट्स हैं। जब आपके ऑडिटोरियम में से जो बच्चे लीव करते हैं वो कर रहे हैं कितने कितने, वो कर रहे हैं बैचेस ऑफ 25 में से, तो क्या ये सिचुएशन सीक्वेंस फॉर्म कर रही है? तो आपको यहां पर कैसे बताना पड़ेगा चीजों को, आपको यहां पर बताना पड़ेगा टोटल स्ट्रेंथ में से आपको 25 के बैचेस को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। क्या करना पड़ेगा आपको, यहां पर 25 को माइनस करना पड़ेगा। तो कैसे करोगे, देखो टोटल स्ट्रेंथ तो लिख लो, total strength of students, total strength of students कितनी है, टोटल स्ट्रेंथ ऑफ स्टूडेंट्स है सर आपके पास हजार। अब हजार में से जब फर्स्ट बैच निकलेगा तो फर्स्ट बैच में से 25 निकल जाएंगे, ठीक है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, या तो फिर डायरेक्टली लिख देता हूं मैं कि आपका जब फर्स्ट बैच निकलेगा तो फर्स्ट बैच में से हजार में से क्या हो जाएंगे, 25 माइनस हो जाएंगे, क्योंकि बैचेस अब निकल रहे हैं। तो जब फर्स्ट बैच निकलेगा तो फर्स्ट बैच में से आपके 25 गायब हो जाएंगे, 25 मतलब 25 तो निकल गए ना बच्चे, तो आपके पास कितना बचेगा 975। फिर आपके क्या होंगे, फिर आपके पास 25 निकल जाएंगे, तो अब 975 में से आपके 25 और निकल गए तो आपके पास बचे 950। अच्छा, अब 950 में से क्या होगा सर, 950 में से अब 25 और निकल जाएंगे तो आपके पास आ जाएगा कितना, 925। अब आपसे ये पूछा जा रहा है क्या ये जो सीक्वेंस है ये ap फॉर्म कर रहा है? अरे बिल्कुल कर रहा है। क्यों? क्योंकि पहले आपके पास थे 1000 स्टूडेंट्स, 25 निकले तो आपके पास आया 975, फिर 25 निकले तो आपके पास आया 950, फिर आया आपके पास 925, और ऐसे करते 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 आपके पास चीजें चलती चली जाएंगी। यहां पर अगर आप लोग बात को ध्यान से समझोगे तो ये पक्का आपका क्या एक प्रोग्रेशन है। क्यों? क्योंकि आप हमेशा क्या कर रहे हो, एक फिक्स्ड नंबर सब्सट्रैक्ट कर रहे हो। क्या कर रहे हो, एक फिक्स्ड नंबर सब्सट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है ना। एक फिक्स्ड नंबर अगर आप लोग सब्सट्रैक्ट कर रहे हो तो आपके पास ये पक्का क्या कर रहा है, ये आपका एक arithmetic progression फॉर्म कर रहा है। क्लियर हो गई बात?
Arithmetic progression form कर रहा है। क्लियर है? एक बार जल्दी से देख लो। देख लिया? आगे बढ़ सकते हैं क्या? हाँ सर, आगे बढ़ सकते हैं। तो बस जैसे ही हम लोग आगे बढ़े तो आगे तो हमारे पास कुछ भी नहीं है, आगे तो हमारे पास कुछ भी नहीं है, आगे तो हम लोगों ने खत्म कर लिया इसको। तो बस आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। मैं आपको कुछ जानकारी देना चाहता हूं। हमारे कुछ टॉप कोर्सेज हैं जो कि इंग्लिश और हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए हैं। अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप लोगों के लिए तो है Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, जहां पे आपको प्रोवाइड की जाती है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, और कवर किया जाता है cbse बोर्ड। साथ साथ में अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है, आप लोगों के लिए है Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक आपको दी जाती है एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, और कवर किए जाते हैं Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. साथ ही साथ हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट तो करते हैं, लेकिन वीडियो को बिना लाइक शेयर और सब्सक्राइब के चले जाते हैं। क्यों है करते हैं ऐसा? तो आज से आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप लोग प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जैसे ही जाएंगे तो यहां से आपको मिल जाएगा क्या, सारे ही टीचर के सारे ही लेक्चर एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में। साथ साथ में कम्युनिटी के ऑप्शन में जैसे ही जाएंगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा Magnet Brains का अपडेट। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, Grab E-Notes के ऑप्शन में जाओगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। आप हमें फॉलो कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज की पढ़ाई करते रहें क्योंकि वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.